नमस्कार दोस्तों, राजनीति की बातों में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त DharmenderKanwari. हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री pandit bhagwat dyal sharma जी की कहानी को आइए दोस्तों आगे बढ़ाते हैं। दोस्तों, Haryana ki Rajniti का एक दुर्भाग्य ये भी रहा है कि हम जातियों में इतनी बुरी तरीके से बटे हुए हैं कि आदमी के गुण अवगुणों का मूल्यांकन भी जाति देखकर करते हैं। pandit bhagwatdayal भी इसके अपवाद नहीं हैं और चौधरी बंसीलाल और चौधरी देवीलाल से उनके राजनीतिक बिगाड़ और प्रोफेसर शेर सिंह को एक रोमांचक चुनाव में हराने की वजह से हरियाणा के एक बड़े हिस्से में कभी भी पंडित जी के जीवन में झांकने की उनकी दिलचस्पी नहीं रही। आज तक उनका नाम बस इतने में ही सिमट जाता है कि वो हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री थे या पीजीआई की जो ओपीडी स्लिप है उन पर नाम लिखा होता है उनका, बस इतना ही जानते हैं हम उनके बारे में। लेकिन हर इंसान की तरह, हर बड़े आदमी की तरह पंडित जी के जीवन के भी बहुत पहलू थे दोस्तों, और एक पहलू उनके जीवन का ये भी था कि उन्होंने देश के लिए अपना जीवन जिया, एक बड़ा हिस्सा जिया। और हरियाणा के मुख्यमंत्री बनने वाले सारे अब तक के लोगों में केवल तीन लोग ऐसे हैं जिन्होंने आजादी के आंदोलन में हिस्सा लिया, जेल गए, यातनाएं सही, और वो लोग हैं pandit bhagwatdayal जी, चौधरी देवीलाल और बनारसी दास गुप्ता जी। इन तीनों ने ही एक अपना क्रांतिकारी जीवन बिताया, देश की आजादी में अपना योगदान दिया। और अगर बात pandit bhagwatdayal जी की करें तो इसके लिए थोड़ा आजादी के आंदोलन के इतिहास में झांकना पड़ेगा दोस्तों। 1905 में लॉर्ड कर्जन के बंग विभाजन के बाद समूचे देश में असंतोष व्याप्त हो गया था, लेकिन खासकर बंगाल के युवाओं ने संगठित होकर बंगाल विभाजन के विरुद्ध न केवल आवाज उठाई बल्कि सशस्त्र क्रांति का मार्ग भी अपना लिया। महर्षि अरविंद घोष जी का नाम जरूर आपने सुना होगा और वो उस दौर में सैन्य राष्ट्रवाद जो था, सशस्त्र क्रांति जो थी, उसके सर्वाधिक सशक्त प्रवक्ता वो थे। 1907 में उनके जो भाई हैं वीरेंद्र घोष ने अपने सहयोगी हेमचंद्र कानूनगो को बम बनाने की कला सीखने के लिए निर्वासित रूसी क्रांतिकारी निकोलस सरफ्रांस्कोस के पास मिलने के लिए पेरिस भेजा था और वहां से वो बम बनाकर सीख के आए। बंगाल में वंदे मातरम के रचयिता बंकिम चंद्र चटर्जी के नेतृत्व में क्रांतिकारी संगठन अनुशीलन समिति से सैकड़े युवाओं ने उस समय देश में जुड़ना शुरू किया था। अनुशीलन समिति से ही हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन 1924 में अस्तित्व में आई और जिसका एकमात्र उद्देश्य सशस्त्र संघर्ष के माध्यम से अंग्रेजों को भारत के बाहर भेजना था। इस एसोसिएशन के संस्थापक सुप्रसिद्ध क्रांतिकारी सत्येंद्रनाथ सान्याल जी, सरदार भगत सिंह जी, चंद्रशेखर आजाद जी के वो गुरु भी थे। बनारस क्रांतिकारी गतिविधियों के गुरुकुल के रूप में तब चर्चित था दोस्तों, क्योंकि यहीं पर सान्याल जी का मुख्यालय होता था। 1916 में स्थापित काशी विश्वविद्यालय, बनारस विश्वविद्यालय जिसको कहते हैं, भारत में एक तरह से क्रांतिकारियों की पाठशाला व प्रयोगशाला का दर्जा प्राप्त कर चुका था। काशी विश्वविद्यालय में अध्ययन के दौरान ही पंडित भगवत दयाल शर्मा सत्येंद्रनाथ सान्याल जी के सानिध्य में आए और उनसे क्रांति की बातें सीखी। युवा भगवत दयाल के लिए काशी विश्वविद्यालय एक वरदान की तरह साबित हुआ, क्योंकि यहाँ वे ऐसे युवाओं के संपर्क में आए जो कालांतर में अपनी क्रांतिकारी गतिविधियों के कारण राष्ट्रीय स्तर पर चर्चित हुए। इसका एक फायदा पंडित जी को यह भी हुआ कि राजनीतिक व सामाजिक दृष्टि से उनको एक नया नजरिया मिला। स्नातकोत्तर अध्ययन के अंतर्गत राजनीतिक विज्ञान उनका विषय था, जिससे उनको राजनीति के सैद्धांतिक पक्षों को समझने में मदद मिली। उनका खुद का स्वाध्याय भी मजबूत था और पंडित जी जो मूलतः क्रांतिकारी राजनीति के पक्षधर थे और उनका मानना था कि साम्राज्यवाद एवं पूंजीवाद मूलतः एक ही हैं, इसलिए उन्होंने जीवन भर इन दोनों प्रवृत्तियों का घोर विरोध किया। मजदूर क्षेत्र में कार्य करने की प्रेरणा भी उनको यहीं से मिली और यही कारण था कि देश की आज़ादी के बाद सत्ता तंत्र में शामिल होने को प्राथमिकता उन्होंने नहीं दी, अपितु उस क्षेत्र में अपनी ऊर्जा लगाने का बीड़ा उठाया जो मजदूर वर्ग से शोषित था, इसलिए वो इंटक से जुड़े। और किशोर अवस्था में ही पंडित भगवत दयाल ने अपने भावी जीवन का मार्ग चुन लिया था और वो मार्ग था भारत की आज़ादी के लिए कुछ करने का। वो नौवीं कक्षा में पढ़ रहे थे और बेरी के म्युनिसिपल बोर्ड हाई स्कूल में जब वो पढ़ते थे तो एक दिन अपने साथियों को की टोली बनाकर वो थाने पर पहुंच गई और उन्होंने थाने पर फहरा रहे ब्रिटिश शासन के प्रतीक यूनियन जैक को उतारकर फेंक दिया था और इसके बाद उनको 50 बैंतों की सजा स्कूल के सामने सुनाई गई थी और 50 बैंत उनको मारे गए थे। पंडित जी के क्रांतिकारी जीवन जो शुरुआत थी वो हुई और 23-24 साल के जब वो थे तो गांधी जी के आह्वान पर अपना अध्ययन कार्य बीच में छोड़कर आजादी के आंदोलन में फिर वो पूरी तरीके से कूद गए थे। विवाह के बाद भगवत दयाल जी जब बनारस गए और उस समय आजादी की लड़ाई अपने चरम सीमा पर थी तो क्रांतिकारियों में दो दल बन गए थे। गांधी जी के नेतृत्व में एक दल शांतिपूर्ण अहिंसात्मक आंदोलन कर रहा था और दूसरा दल सरदार भगत सिंह और चंद्रशेखर आजाद जी जैसे क्रांतिकारियों का था, जो किसी ना किसी तरीके से अंग्रेजी हुकूमत को उखाड़ फेंकने के लिए सर पर कफन बांधकर निकले हुए थे। अंग्रेजों से सीधी जंग ले रहे थे और अपने जान की कोई परवाह उनको नहीं थी। पंडित भगवत दयाल जी भी क्रांतिकारियों के इस गरम दल से ही जुड़े। बनारस में दरभंगा के रामनंदन बाबू से उनकी दोस्ती हुई और उन्हीं की प्रेरणा से वो क्रांतिकारी बने। रामनंदन बाबू ने दरभंगा से आकर वाराणसी, इलाहाबाद और बिहार के कुछ नगरों में युवाओं को प्रेरित करके अपना क्रांतिकारी दल बनाया था।
कॉलेज से लापता होकर फिर 9-10 साल क्रांतिकारी के रूप में pandit bhagwat dyal sharma ने भी बिताए और इस दौरान 6-7 साल की जेल की सजा भी काटी। रामनंदन बाबू की टीम में pandit bhagwat dayal ने कई क्रांतिकारी गतिविधियों को अंजाम दिया, जिसमें विस्फोट करना और रेल की पटरियां उखाड़ना शामिल था। उसी समय की एक घटना का अश्विनी कुमार गौड़ जी हैं, जो पंडित जी के सगे भांजे हैं और उनके साथ काफी समय उन्होंने गुजारा था। उन्होंने अपना जो अनुभव है वो बताया है कि पंडित जी के कुछ साथी अंग्रेजों द्वारा पकड़े जा चुके थे और उनमें से एक इलाहाबाद या मुगल सराय जेल में बंद था। पंडित जी ने जेल में बंद उस साथी से मिलने की योजना बनाई ताकि किसी तरीके से जेल से निकलवा सकें और योजना के अनुसार pandit bhagwat dayal अपने एक मित्र के साथ भेष बदलकर मिलाई की अनुमति लेकर जेल पहुंच गए। लेकिन वहां तब अजीब स्थिति पैदा हो गई जब जेलर के लड़के ने pandit bhagwat dayal को पहचान लिया और जेलर का बेटा वाराणसी में पंडित जी के साथ ही पढ़ता था। जेलर का लड़-, लड़का चिल्लाया, अरे भगवत! इतना सुनकर सिपाही वहां आ गए और उनको पकड़ने के लिए आगे बढ़े। पंडित जी फलों की टोकरी गेट पर फेंक कर भागे और जेल की दीवार पर चढ़कर पीछे कूद गए। 10-12 फीट की ऊंची जेल की दीवारें फांद कर काफी दूर भागे। दूसरा साथी उनका पीछे छूट गया और वो पुलिस द्वारा पकड़ लिया गया। भागते भागते पंडित जी की सांसें फूल गई और गंगा के किनारे पर जा पहुंचे। पुलिस पीछे लगी हुई थी क्योंकि पुलिस के पास इनपुट थे कि हरियाणा से आया हुआ ये युवक भी क्रांतिकारी गतिविधियों में बहुत गहराई तक शामिल है। अब आगे जाने का रास्ता नहीं था और 3-4 पुलिस वाले पीछे पीछे भाग रहे थे। पुलिसकर्मियों को लगा कि अब तो ये पकड़ा ही जाएगा और शाम के लगभग 5 बजे का समय था। पकड़े जाने से तो मर जाना अच्छा है, ये सोचकर पंडित जी ने गंगा में छलांग लगा दी। पंडित जी अच्छे तैराक थे, तैरने लगे और किनारे से काफी दूर चले गए। पुलिस वाले किनारे पर ही रुक गए। सर्दी का मौसम था, अंधेरा छाने लगा था। पंडित जी ने सांस नहीं छोड़ा और तैरते तैरते दूसरे किनारे पर जा लगे। बाद में पंडित जी घटना का जिक्र करते हुए अपने परिवार वालों को बताते हैं कि उस समय भगवान जाने कौन सी शक्ति मेरा साथ दे रही थी। सर्दी की वजह से हाथ पैर अकड़ गए थे। रात भर किनारे पर अचेत पड़ा रहा। सुबह जब आंख खुली तो देखा एक सांप सामने बैठा हुआ है। ये सोचकर हाथ उसके आगे कर दिया कि काट लेगा, मुक्ति मिलेगी, लेकिन सांप ने भी नहीं काटा उसको। पंडित जी किसी तरीके से वहां से खड़े हुए, अपने कपड़ों को झाड़ा, जितना सुखाए जा सकते थे सुखाए, और पुलिस उनको इस दौरान दिखाई दी जो उनकी टोह में वहां पर घूम रही थी। वो किसी तरह उठकर बाजार पहुंचे और वहां छोटी सी चाय की दुकान उनको दिखी। उस पर चाय पी और फिर एक गली में घुस गए। वहां पर एक नाई की दुकान थी। दुकान के सामने ही नाई का घर था। दुकान में चटाई बिछी हुई थी और वो चटाई पर लेट गए। उन्होंने नाई को बता दिया कि भाई मैं हूं क्रांतिकारी, पुलिस मेरे पीछे लगी गई है, हो सके तो बचा लो। नाई ने pandit bhagwat dayal की मदद की और दुकान के अंदर उनको बंद करके आगे से ताला लगवा दिया।
नाई ने अंदर उनका सिर मुंड दिया ताकि उनकी पहचान ना हो सके और इसके बाद नाई ने पैरों की जोर से मालिश की और खूब उनकी सेवा की। इसके बाद उनके हाथ पैरों में ठीक ठाक हलचल हुई और वो चलने लायक हुए और बाहर पुलिस के जूतों की आवाज़ आ रही थी। एक घंटे के बाद वो उसी के नाई के घर पर नाकर बाहर निकले और पंडित भगवत दयाल ने अपनी जेब टटोली तो उसमें से कुछ रुपए गिले निकले तो उन्होंने वो नाई को देने चाहे तो नाई ने हाथ जोड़कर कहा कि आप जो भी हैं, आप देश के लिए काम कर रहे हैं तो मुझे आपसे कुछ नहीं चाहिए। ये कलेजा आप देख सकते हैं गरीब आदमी का भी कितना बड़ा होता है। पंडित जी अपनी बहन भगवती को भी अपनी आप बीती सुनाया करते थे। वो कहते कि जेल के जीवन के बारे में याद करके भी अब रातों को जाग जाता हूँ। मुझे बहुत सारी जेलों में रखा गया और जेल में किसी से मिलने तो दिया जाता ही नहीं था। गरम दल के जो स्वतंत्रता सेनानी थे उनको कई वर्ष तक अलग-अलग रखा गया। अंग्रेज पुलिस ये जानने के लिए कौन सा दल किस दल से संबंध रखता है, उसके साथी कौन-कौन हैं, उनको यातनाएं भी देते थे। और पंडित जी को कुछ समय के लिए लाल किले में भी बंद रखा गया था। और वो बताते थे कि लाल किले की काल कोठरी वो जो थी वो सूखे कुएं में होती थी और इस कुएं की गहराई 25-30 फीट होती थी और इसमें चार गुणा चार फीट की चार कोठरियां थी जिसमें क्रांतिकारियों को रखा जाता था। कोठरी में सरिये वाले कवाड़ थे और उनको बंद करके सिपाही बीच स्टूल पर बैठ जाता था। हर एक कोठरी में तेज रोशनी के बल्ब लगे होते थे ताकि रोशनी में मच्छर मंडराते रहें और वो वहां पर बंद क्रांतिकारियों को काटते रहें। बहुत कम वो सो पाते थे और क्रांतिकारी कई कई दिन तक कोठरी में पड़े गलते रहते थे। कोठरी में पैर फैलाने तक की जगह नहीं थी और जैसे ही आंख झपकती अगर सिपाही देख लेता डंडा मारकर जगा देता था। इस तरह का जीवन पंडित भगवत दयाल ने भी गुजारा है। पसलियां टूटी, दांत टूट गए थे, लेकिन जीवन शेष था, मर नहीं पाए थे। इस ऐसे ऐसे जीवन के पहलू पंडित भगवत दयाल शर्मा के हैं। और पंडित जी के जेल के जीवन के अंतिम वर्ष फिर वो नरम दल के सत्याग्रहियों के साथ जुड़ गए थे और इन सत्याग्रहियों में भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भी शामिल थे और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद से उनकी दोस्ती आजीवन बनी रही। पंडित जी जब जेल से छूटकर आए तो उनके पास पांच सात सेर कता हुआ सूत भी था और उन्होंने बताया कि जब हमें नरम दल के सत्याग्रहियों के साथ रखा गया था तब डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद से भी दोस्ती हो गई थी और तब एक चरखा दे दिया गया था जिस पर हम सूत काटते थे और ये चरखा डिब्बे नुमा एक चरखा होता था। आजकल भी ये चरखा जो साबरमती आश्रम उसमें देखने में मिल जाते हैं, उसको खोलकर उस पर तकली चढ़ाकर जमीन पर रखकर सूत काटा जाता था। और उनके भांजे अश्विनी कुमार गौड़ ने बताया है कि चूंकि भगवत दयाल जी बाएं हाथ से काम करते थे, इसलिए चरखा भी बाएं हाथ से काटते थे और उन्होंने उनको सूत काटना सिखाया था और वो जो चरखा था वो उनके घर दिल्ली में छोड़ गए थे। कई सालों तक उन्होंने उसको संभाल कर रखा, लेकिन बाद में वो दाएं बाएं कहीं हो गया और पंडित जी के पास जो काता हुआ सूत था उसमें से कुछ मात्रा में वह सूत भी था जिसको डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने काता था। इस सूत का वो कपड़ा बनवाना चाहते थे और जब पंडित जी यमुनानगर रहने लगे और ईटक में चले गए थे तब उन्होंने उस सूत के कपड़े कपड़ा बनवाया और उसमें से पांच गज गज कपड़ा अपने भांजे को दिया था और कहा था कुर्ता पजामा सिलवा लेना, ये मेरी जेल की कमाई है। हरियाणा स्वतंत्रता सैनिक सम्मान समिति के अध्यक्ष और प्रख्यात स्वतंत्रता सेनानी राम सिंह जाखड़ जी होते थे। उन्होंने भी बहुत सारी किताबें लिखी हैं और उन्होंने अपनी किताब में लिखा है कि 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन में पंडित भगवत दयाल जी दिल्ली से सोनीपत जाने वाली रेलवे के राठदाना स्टेशन के पास रेल की लाइन काटने वालों में शामिल थे। पुलिस के वहां पहुंचने पर मुठभेड़ हो गई और पंडित भगवत दयाल के मुंह पर सिपाही ने बंदूक का जो है बट मार दिया और उनका एक दांत टूट गया था। उनके कुछ साथी पकड़े गए, लेकिन पंडित भगवत दयाल भागने में कामयाब रहे। कुछ समय तक पुलिस की नजरों से बचकर भारत छोड़ो आंदोलन के लिए गुप्त रूप से कार्य करते रहे और आखिर में पुलिस ने उनको गिरफ्तार करके रोहतक की जेल में बंद कर दिया था। कुछ दिन तक तो उनको रोहतक की जेल में रखा गया, लेकिन इसके बाद मुल्तान जेल में उनको भेजा गया और मुल्तान जेल से रिहा होने के बाद उनको एक वर्ष के लिए बेरी नगर पालिका की सीमा में भी पाबंद रखा गया था। ये सब रिकॉर्ड की बातें हैं दोस्तों। इस दौरान रिश्तेदारी में जाने के लिए भी उनको डीसी की इजाजत लेनी पड़ती थी और साथ में पुलिस का सिपाही उनकी निगरानी के लिए जाता था। इस तरह का क्रांतिकारी जीवन पंडित भगवत दयाल का रहा है। और पंडित जी जब अपनी जन्मभूमि बेरी की सीमाओं में कैद थे तो वो गंभीर रूप से बीमार हो गए थे। इसके बाद परिवार के लोगों ने डीसी की अनुमति प्राप्त करके उनको दिल्ली ले गए ताकि उनकी जांच व इलाज करवाया जा सके। 31 मई 1943 को डॉक्टर एम एम जुत्सी होते थे, वो एमबीबीएस थे और बहुत प्रसिद्ध डॉक्टर उस समय के थे। उन्होंने उनकी जांच की और पाया कि उनको एपेडियाइटिस की बीमारी ने पीड़ित कर रखा है। और डॉक्टर जुत्सी ने अपनी रिपोर्ट में लिखा था कि पंडित भगवत दयाल में इस तरह के लक्षण दिख रहे हैं कि मानो वे नर्वस ब्रेकडाउन के कगार पर हैं। डॉक्टर ने उनका तुरंत ऑपरेशन किए जाने पर जोर दिया और साथ में सलाह दी कि अब वो इस तरह की गतिविधियां छोड़ दें और राजनीतिक विचारों से दूर रहकर एक सामान्य और सादा जीवन बिताएं। लेकिन डॉक्टर जुत्सी ने कभी कल्पना नहीं की होगी कि यह आदमी भविष्य में एक हरियाणा बनेगा और उसका मुख्यमंत्री बनेगा। डॉक्टर जुत्सी ने उनकी जो ओपीडी स्लिप उस पर लिखा था कि यदि वो मेरी राय का अनुसरण नहीं करते हैं तो निश्चित रूप से नर्वस ब्रेकडाउन का शिकार हो जाएंगे और किसी काम के नहीं रहेंगे। लेकिन पंडित जी ने अपने स्वास्थ्य और डॉक्टर जुत्सी के निर्देशों की परवाह नहीं की और और भी ज्यादा ताकत से अपने काम में लगे रहे। उस समय छह सूबों की पुलिस उनका गिरफ्तारी का वारंट लिए भागी भागी फिर रही थी।
उनके सिर पर पाँच हजार रुपए का इनाम अंग्रेजी सरकार ने घोषित कर रखा था और वे जब पकड़े गए तो उन्होंने लाहौर के किले में बहुत शारीरिक यातनाएं उनको दी गई। लाहौर में उन्होंने अनशन किया, 21 दिन का उन्होंने अनशन किया ताकि जेल की व्यवस्थाएं को सुधारा जा सके और इसके बाद राजनीतिक कैदियों को सुविधाएं उपलब्ध करवाई गई। ये पंडित जी का एक, एक जो राजनीतिक जीवन था उसका एक अलग पहलू है कि उनका एक क्रांतिकारी जीवन भी था। लेकिन दोस्तों ये चीजें नहीं बताई गई, जो पुराने लोग हैं उनको पता है। राजनीतिक जो विचार हैं दोस्तों वो भिन्नता हो सकती है। पंडित जी की अपनी एक शैली थी, चौधरी बंसीलाल की अपनी एक शैली थी, चौधरी देवीलाल की अपनी थी, मनोहर लाल खट्टर जी की अपनी है, हुड्डा जी की अपनी है। जीवन में जो कुछ भी जो आदमी कर पाता है अपने सामर्थ्य के साथ करता है। और पंडित जी तो बहुत थोड़े समय तक हरियाणा के मुख्यमंत्री रहे, उनको बहुत कम काम करने का अवसर मिला। अगर ज्यादा मिलता तो उनके काम का भी मूल्यांकन होता, लेकिन छह सात महीनों के काम का कोई खास मूल्यांकन नहीं हो सकता है। उन्नीस सौ सैंतालीस में जब देश आजाद हुआ तब जाकर पंडित जी की जिंदगी कुछ व्यवस्थित हुई और करीबन वो चौदह साल अपनी पत्नी से दूर रहे। इस दौरान उनकी पत्नी बताते हैं बहुत ही भाग्यशाली थी और बहुत ही उनके कर्मों का जो फल है वो पंडित जी को भी शायद मिला होगा। वो बहुत ही विनम्र महिला थी, उनके बहुत उत्तम संस्कार थे। यही पंडित भगवत दयाल जी भी कभी-कभी मानते थे, कहते थे कि मैं तो इसके कर्मों का खा रहा हूँ। तो दोस्तों ये अपना एक जीवन होता है और उस जीवन का मूल्यांकन करना चाहिए। जिसके जीवन में अच्छी बातें मिले उसको ग्रहण करो, बुरी बातें छोड़ दो। अब केवल इसलिए कि हम किसी एक राजनेता को पसंद करते हैं इसलिए दूसरे के बारे में जाने ना, तो ये अच्छी बात नहीं है। इससे हम बहुत कुछ चूक जाएंगे, बहुत हमारे जीवन से छूट जाएगा। अच्छे अच्छे गुणों को ग्रहण करते रहिए, बुरों को छोड़ते रहिए, बस यही जीवन का फलसफा है। पंडित जी कहानी को आगे बढ़ाएंगे दोस्तों, फिलहाल इतना ही। तीन बजे की दोस्ती बनी रहेगी और चाय की चुस्कियों के साथ ये राजनीति की बातों का आनंद लेते रहिएगा। जब तक परमात्मा चाहेगा मैं आपके सामने हाजिर होता रहूंगा। शुक्रिया, नमस्कार।